आज पूरा देश प्रकाश का पर्व दिपावली पूरे जोश उत्सा और उल्लास के साथ मना रहा है। बातार कमेंट्स भी आ रहे थे और हमने भी माइंड मेकप किया हुआ था कि ठोड़ा समय निकल जाएं आप ठोड़ा रिलीव हो जाएं अभी अभी एक्जाम समाब दुआ है। और लगता है कि हमेशा कुछना कुछ कमिया रह जाती है। बहुत सारे लोग जो रिजर्फ में नहीं आ पाते हैं तो आप अगर कैल्कुलेट करेंगे तो आपको लगेगा कि कुछ कमिया रह जाती है। कमिया यह है कि हम लास्ट मोमेंट में जो दिन रात एक करते हैं वो कम पढ़ जाता है। किसी भी आइडियल एक्जामनेशन के लिए बड़े एक्जामनेशन के लिए दस महीने नीडेट हैं। कम से कम दस महीने चाहिए होते हैं अगर एक्जाम को confidently, finally इसे हमें डेंट करना है, निकालना है। और next BPSC एक्जाम जो 66 कहलाएगा, 66 BPSC, अगर उस एक्जाम में लगना है, भड़ना है, जुटना है, इसे निकालना है, finally, तो यह सब से ideal situation है। दस महीने अभी कम से कम आपको next एक्जाम के लिए मिलें होंगे, यह 10 महीने अभी आपके पास हैं, next एक्जाम जब भी होगा, कम से कम 10 महीने अभी से आपको मिलेंगे, तो यह ideal situation है, ideal इस मामले में भी है, कि हमें केवल PT रहीं, mains के बारे में भी सोचना चाहिए, जो बहुत से सभी शात्रों के अलग-अलग पेपर्स इसमें होते हैं, लग-बग 34-35 ऐसे पेपर्स होते हैं, जो अलग-अलग होते हैं शात्रों के, जबके इसमें GS पेपर 1 और GS पेपर 2 common होता है, लेकिन एक पेपर, जिसे हम VACALPIC या optional विशे कहते हैं, अलग-अलग शात्रों के अ ये प्रिलिम्स का एक्जाम होता है, आप बहुत competent हैं, मेंस के तेयारिया आपके बहुत अच्छी हैं, बट प्रिलिम्स ही नहीं निकलता है, पी-टी के रिजर्ट से नहीं हो रहे हैं, इस बार भी आपके कमेंट्स आ रहे हैं, कि आप 87, 86, 85 के असपास हैं, जो जनरल में ब अफसे लिबस दिया आयाता है, ये ये कर लें, लेकिन इंडेप्ट नहीं होता, हम पुराने कोशन्स के एक्स्पिरियंस अनुभाव पे हम तैयारी करते हैं, और इज़ाम में जाते हैं, कई बार वो तैयारी हमारे लिए बहुत हल्फुल होता है, और कई बार कुछ नई ब होगा, इसके बारे में हम लोग बाते करेंगे, लेकिन इस तैयारी, इस तैयारी जो 66 की अब तैयारी होगी, A, B, C, D से, बहुत सारे लोग नए हैं, बहुत सारे लोग इस पार तैयारियों में लगे, लेकिन कामियों के सार, बहुत सारे लोग पुराने हैं, लेकिन हम शु प्रशित हो जाएं इसके बात करेंगे तैयारी हम लोग स्टार्ट ले रहे हैं अभी हम लोग क्लास का स्टार्ट नहीं कर रहे हैं हमारे पास रिसोर्सिस क्या हो बुक्स क्या हो इसके बात आज होगी आज जो हम लोग स्टार्ट लेंगे उसमें हम लोग पहले से जो तैयारि करते आ रहे हैं, उसमें बहुत flaws नहीं थे, बहुत सारी कमियान नहीं थी, जो तैयारी हम लोग कर रहे थे, इतनी तैयारी के बाद भी आप रेजर निकार सकते हैं, कमियान रहे जाती हैं, हम जानते हुए 8-10-12 questions गलत कर देते हैं, और यह E option जो BPSC में है, यह बहुत misleading है, devastating है यह भी शात्रों को, विशेश कर नई शात्रों को बहुत दोविधा में डालता है, बहुत ज्यादा नुकसान पहुँचाता है, आयों के इस पर सोचना चाहिए, यह पांचवा option कहीं से भी तरक संगत नहीं है, यह अपनी सुरक्षा के लिए, अपने सेफगार्ड के लिए आयों ने से इंट्रोड्यूस किया है, पांचवा option बैंकिर के एक्जाम में होता है, और भी कई एक्जाम में, लेकिन उसमें तरीका अलग होता है, यहां पांचवा option है, कि उपरियुक्त में से कोई ही नहीं, या उपरियुक्त में एक से अधिक, all of the above, या none of the above, ये च्वा करनाक है, बहुत ही ज़्यादा नुकसान देने वाला है, चाथ कही बार इसमें trap हो जाते हैं, फसते हैं, तो इसके कारून हमें बहुत बार नुकसान होता है, और बड़ा नुकसान हो जाता है, 8-10 questions के नुकसान हो जाते हैं, anyway, जब हम अभी से लगेंगे, तो इन पर भी हम काम करना होगा, प्रैक्टिस करेंगे, और देखेंगे कि इसे हम कैसे पार पाएं, चलिए जो हम लोग तैयारी का है, स्ट्रेडिजी का तरीखा अब अपनाएंगे, उसमें, हमने कहा कि बुक्स ठीक हैं, जो दो गाइड बुक्स हम लोग लेकर चल रहे हैं, अगर इसे ही 2 चार पांच बार रिवाइज हम कर लें, तो प्रश्ट नहीं उड़ता, कि आप उतने कोश्चन्स नहीं बना पाएंगे, जितने में रिजल्स होते हैं, रिजल्स कितने में होते हैं, अगर आप कट आफ देखें, प्रिवेस एर्स के, तो 150 कोश्चन्स में, जिसमें हो जाते हैं, 60 कोश्चन्स आप गलत कर सकते हैं, तब भी रिजल्स होते हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप 150 में 130-40 करने हैं, आप 90-100 भी करेंगे तो आपके रिजल्स होते हैं, तो बात यह हैं कि जो बुक्स हम लोग लेकर चल रहे हैं, इसे हमें बार बार पढ़ लेना ताकि हम एक्जाम में जानते हुए मिस्टेक ना करें, तो दो गाइड बुक्स हम लोग लेकर चलेंगे, अट फर्स्ट, लूसेंट और क्रॉण, इसका पिक्चर हम फिर से आप पो दिखा रहे हैं, ताकि लूसेंट और क्रॉण, ध्यान रखें, हमें दोनों बुक्स ना है, ये ना कहें, कि हमने क्रॉण ले लिया है, कुछ कहेंगे कि हमारे पास लूसेंट है, हम इस बार स्टेट फरवर्डली कहेंगे, अगर आप रेजर्ट्स चाहते हैं, तो इस बार आप फॉलो करें, अच्छे से फॉलो करें, रिजर्ट डेफिनिट होगा, और आप न मौडर इंडिया में हिस्ट्री में आधुनिग भारत में कमांड करने के लिए, कंसेप्ट बिल्ड करने के लिए, और ये इस बार होगा, स्पेक्ट्रम का आधुनिग भारत, राजी वहिर की जो आती है, ये हम लोग कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए इस बार पढ़ लेगे तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा हिस्ट्री से काफी सारे कोश्चन्स आते हैं पूरे हिस्ट्री में 35-40 कोश्चन्स हो सकते हैं उसमें से 20 कोश्चन्स आप मान कर चलें कि और दून की इंद्या से आते हैं तो हम लोग साथ में राजी वहिर को अड़ करेंगे आपको एक objective भी साथ में रखना होगा और उस पर practice करना होगा ये lucent या crown दोनों में से कोई भी ले सकते हैं लेकर यहाँ पर हम आपको lucent कहेंगे अगर crown आपने ले लिया है तो भी ठीक है अच्छा है लेकिन अगर आप objective लेना चाहते हैं यहाँ पर प्रेफर करेंगे ज्यादा दोनों ही अच्छी है objectives के लेकिन lucent आप ज्यादा प्रेफर करें अगर आपने नहीं लिया है तो आप lucent ले और आपने ले लिया है तो crown भी ले लिया है तो बुरा नहीं है तो objective एक साथ में आपको रखना है कोई भी एक उसके बाद economy में कही बार छादर परिशान होते है economy हम इसी से करेंगे हम लोग इनी दो guide book से करेंगे लेकिन additional कहां से होगा additional होगा परत्योकता धरपन से परत्योकता धरपन का एक साल का हम लोग complete करेंगे और इसी October month से हम लोग start लेंगे October month का PD आपको रखना चाहिए अगर आप लेते हैं कोई और द्रिश्टी या घटना चक तो आप ले सकते हैं बट हम यहां पर prefer करेंगे PD आपको आप PD लें इसमें जो आर्थिक प्रिद्रिश होता है इसे बहुत अच्छे से हम लोग करेंगे तो current based जो आता है एकोनुमी से वो कवर हो जाएगा बहुत अच्छे से कवर होगा इसमें विदेशी वियापार हो गया RBI से रिलेट बहुत सारे तत्थ होते हैं Forex हो गया किर्शी में लागत से संब्दिद बहुत सारे तत्थ यहां पर आते हैं यह हम लोग एकोनुमी यहां से करेंगे और जब बुक हमारा guide book है वो मिलाकर यह काम हो जाएगा Don't worry एक segment current affairs का current affairs में हम लोग इस बार पूरे एक साल काम लोग करेंगे और अप्तूबर 2019 का PD आपको लेकर रख लेना है एक magazine पढ़ना है और हम यहां पर आप से यह विशेश रूप से कहेंगे आप YouTube पर current affairs का कोई भी एक channel definitely जो भी आपको अच्छा लगता है सब किसी ने किसी से आप पर भावित होते हैं कोई channel से, किसी बोलने वाले से या किसी वेक्ति विशेश से सब के लिए अपने अपनी सुविधा है तो हम किसी का नाम नहीं लेंगे आप कोई भी एक YouTube पर चैनल 10-12 मिनट का current affairs daily आप देखें और उसे follow करें current affairs इससे काफी होगा और आगे भी हम लोग बात करेंगे current affairs किस तरह से हम लोग उस पकड़ बनाएंगे ताके हम 25 और 30 questions में से हम 24 और 28 और 29 questions करने की इस्तिम होगा तो दो ये हो गया दो guide book एक objective की book Lucent या क्रॉं Lucent ले तो बेटर है और एक आप राजी वहीर की लेंगे spectrum की आदूनिक बारतिय इतिहास और एक magazine PD आप लें हमारे हिसाब से PD लें और अगर अस्विधा आपको कहीं और है तो आप ले सकते हैं लेकिन एक मंत्री magazine इस तरह से हम लोगे start लेंगे NCRT हम आपको पढ़ा देंगे history NCRT आपको अलग से नहीं करना है ले सकते हैं तो आप पुराने वाली NCRT तीनों ले ले सकते हैं पटना कॉलेज के सामने पटना में और मुखरची नगर में दिल्ली में मुखरची नगर में ये मिल जाता है पुरानी वाली NCRT इतिहास की तो ये हो गया इतने books आपको लेकर रख लेना है जो नए हैं वो क्राउन लूसेंट का राइप बुट ले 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 एक आपजिक्टिव ले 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 उसके बाद राजी वहिर की आज़री भारती इतिहास एस्पेक्ट्रम पब्लिकेशन की ले ले और पट्ट्रों तरपन अक्टूबर का आप लेकर रख ले और आब हर महीं ने लेना है तो यह होगा हम उन्हों के तयारी का तरीका और हम लोग तयारी स्टार्ट जब लेंगे तो और भी आगे बाते करेंगे कि कैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे लेकिन आप हमें स्टार्ट ले लेना है और इस बार इस बार यह सब नहीं करना है कि भागे जा रहे हैं कहीं, कोचिंग या कहीं ऐसी जगए जा रहे हैं, जहां आने जाने में आपको दो-तीन घंटा निकल जा रहा है आप जहां पे हैं, विशेश का छात्रा हैं, वहीं आप तेयारी करें और इस बार थोड़ा सा cool होकर बहुत भाग दोड़ नहीं करना है परिशान नहीं होना है बस डेली दो खल्टा आप स्टडी का निकाल ले हम लोग topics करेंगे अच्छे से आगे बढ़ेंगे इस बार ज्यादा consolidated होगा अच्छे से होगा जो को छूड़ जाता है तो यह अपनाएंगे इस बार आप यह शापत लेंगे इस बार हम निकालेंगे और ऐसा नहों कि बीच में 15 दिन 10 दिन बिलकुल पढ़ाई छोड़ दें gradually दो ही घंटा एक ही घंटा लेकिन daily आप बढ़ेंगे यह आप एक routine बना लें इस तरह से हम लोग चलेंगे और hopefully इस बार हम लोग बहुत अच्छी तियारी के साथ एक्जाम में उतरेंगे result में जो आना है जो पहले से एक्जाम दे चुके हैं result आना होगा आएगा अगर आगया तो बहुत अच्छा और अगर किसी तरह का 19-20 हुआ तो फिर हम लोग नए जोश में और नए टंच से लगेंगे इसलिए के ultimately हम ये BPSC निकालना है और किवल BPSC है नहीं आप UPPCS दें बहुत अच्छा वो BPCS है और दूसरे SSC आप देते हैं अभी बिहार में CGL आएगा बिहार का CGL वो जो भी दें दरुगा का एक्जाम है वो भी दें जहां तक संबह हो दें एक नौकरी हमें जल से जल लेना है और ये तब होगा जब हमारे अंदर वो जौला आग जलती रहें और ऐसा नहों कि एक परिक्षा के बाद हम बैठ जाएं हम उसी तैयारी और उसी जोश के साथ ताला आपका जल नहीं टेक्षियार